नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर। आज हम लोग पढ़ेंगे 1857 की क्रांति और ये एक मास्टर क्लास होगी। मास्टर क्लास का कहने का मतलब ये है कि ये 1857 की क्रांति पर एकमात्र क्लास होगी, एकमात्र वीडियो होगा और इसमें हम लोग 1857 की क्रांति के सारे फैक्ट, जितने भी फैक्ट हैं सारे फैक्ट कवर करेंगे। जो भी क्वेश्चंस आए हैं या जहाँ से भी आने के चांस हैं वो सारे फैक्ट हम लोग देखेंगे। खासकर ऐसे व्यक्ति जो UGC NET JRF का एग्ज़ाम देना चाहते हैं उनके लिए वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि UGC NET JRF के एग्ज़ाम में बहुत ही डीपली क्वेश्चन पूछे जाते हैं, फैक्ट बहुत डीपली पूछे जाते हैं। तो इस वीडियो में हमने वो सारे फैक्ट लिए हैं जहाँ से प्रश्न पूछे गए हैं, या और भी अगर कोई किसी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहा है जैसे एसएससी या यूपीएससी, पीसीएस, तो भी वो इस वीडियो को देख सकते हैं, सामान्य रूप से उपयोगी है। हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे 1857 की क्रांति के महत्वपूर्ण बिंदु। पॉइंट वाइज हम सारी चीज़ें देखेंगे जहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। देखिए, सबसे पहले हम यहाँ पर 1857 की क्रांति से संबंधित कुछ अधिकारियों की बात करेंगे, या हम कह सकते हैं कुछ प्रधानमंत्री, नेतागण जो भी थे। सबसे पहले हम बात करेंगे विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन थे, तो ये आपको याद रखना पामस्टन। विद्रोह के समय यानी कि जब 1857 की क्रांति भारत में हुई उस समय ब्रिटेन में प्रधानमंत्री कौन थे? पामस्टन। तो ये आपको ध्यान रखना है, यहाँ से प्रश्न कई बार पूछा गया है कि 1857 की क्रांति के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन थे, तो याद रखना, याद रखना है आपको पाम, पामस्टन। फिर विद्रोह के समय कंपनी का मुख्य सेनापति कौन था? जॉर्ज एनिसन। जॉर्ज एनिसन विद्रोह के समय भारत का आ, कंपनी का मुख्य सेनापति था। अगला पॉइंट है विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? Lord Canning. Lord Canning के पहले कौन था? लॉर्ड डलहौजी। तो आपको ये याद रखना है, विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग था। विद्रोह के समय भारत का सम्राट कौन था? बहादुर शाह जफर। बहादुर शाह जफर मुगल सम्राट था, मुगल बादशाह था, इसको हम बहादुर शाह द्वितीय भी कहते हैं। जफर नाम से ये शायरी लिखा करता था, इसलिए हम इसको बहादुर शाह जफर कहते हैं, जबकि इसका नाम है बहादुर शाह द्वितीय। तो ये विद्रोह किसमें भारत, भारत का सम्राट था। अब यहाँ देखिए, विद्रोह प्रारंभ होने के बाद नियुक्त सेनापति कौन था? कॉलिन कैंपबेल। तो ये आपको याद रखना है। देखिए दोनों में अंतर है। विद्रोह के समय यानी कि जब विद्रोह होने वाला था तो उस समय कौन था? जॉर्ज एनिसन। लेकिन जब विद्रोह शुरू हो गया उसके बाद एक अलग सेनापति आया, दूसरा सेनापति सेनापति आया, उसको कहते हैं कॉलिन कैंपबेल।
प्रधानमंत्री कौन थे? पामर्स्टन। भारत के गवर्नर जनरल कैनिंग। भारत के बादशाह सम्राट बहादुर शाह जफर। ये आपको याद रखना है। फिर देखिए 1857 की क्रांति से संबंधित पुस्तकें और उनके लेखक, यहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है कई बार। कई पुस्तकें हैं जो 1857 की क्रांति पर लिखी गई हैं और उनसे संबंधित लेखक अक्सर पूछे जाते हैं। The war of independence 1857, ये 1857 होगा, इसको आप 1857 कर लीजिए। The war of independence 1857, V D Savarkar, Vinayak Damodar Savarkar ने इस पुस्तक को लिखा है। The war of independence 1857, V D Savarkar, Vinayak Damodar Savarkar. दूसरी बुक है the peasant and the Raj, the peasant and the Raj, इसको लिखा है एरिक थॉमस स्टॉक्स ने, एरिक थॉमस स्टॉक्स। फिर अगली पुस्तक है 1857 the great revolt, 1857 the great revolt, इसको लिखा है अशोक मेहता ने। 1857 इसको लिखा है एस एन सेन। देखिए पुस्तक का नाम क्या है? 1857, इसको किसने लिखा है? एस एन सेन ने। The causes of the Indian revolt 1857 में बुक लिखी गई, इसको लिखा सर सैयद अहमद खान ने। The causes of the Indian revolt Sir Syed Ahmad Khan. तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। The Indian war of independence V D Savarkar, the peasant and the Raj Eric Thomas Stokes, 1857 the great revolt Ashok Mehta, 1857 S N Sen, the causes of the Indian revolt 1858 Sir Syed Ahmad Khan. फिर देखिए अगली किताब है द सिपाही म्यूटनी। सिपाही म्यूटनी का मतलब देखिए, सिपाही का मतलब सिपाही, म्यूटनी का मतलब विद्रोह, तो वही चीज़ है the sepoy mutiny and revolt of 1857। इसको किसने लिखा है? R C Majumdar, Ramesh Chandra Majumdar. R C Majumdar को हम लोग कहते हैं रमेश चंद्र मजूमदार। इन्होंने पुस्तक लिखी है the sepoy mutiny and revolt of 1857। फिर अगली पुस्तक है the history of the sepoy war in India, the history of the sepoy war in India, John William Kaye ने इसको लिखा है, John William Kaye. The first Indian war of independence 1857 to 1859, 1857 में शुरुआत हुई थी, अठारह सौ उनसठ में लगभग ये विद्रोह दमन कर दिया गया था इसका। तो वही चीज़ है यहाँ पे, the first Indian war of independence 1857 to 1859, ये किसने लिखा है? कार्ल मार्क्स और फ्रेडरिक एंजल्स या एंगल्स, इन्होंने लिखा है। अगली पुस्तक है the sepoy mutiny of 1857 a social analysis, इसको लिखा है H P Chattopadhyay. The sepoy mutiny of 1857 a social analysis, H P Chattopadhyay. एक और किताब है civil rebellion in Indian mutinies 1857 to 1859, इसको लिखा शशि भूषण चौधरी ने। Civilian sorry civil rebellion in Indian mutinies, rebellion का मतलब एक प्रकार से विद्रोही, सिविल का मतलब नागरिक, नागरिक विद्रोही। तो ये पुस्तक किसने लिखी है? शशि भूषण चौधरी ने। तो ये आपको याद रखना है। ये सारी मैंने आपको पहले बताया कि कौन कौन से, मतलब कौन गवर्नर जनरल था, कौन ब्रिटिश प्रधानमंत्री था, सेनापति कौन था, बादशाह कौन था। फिर यहाँ पे मैंने पुस्तकें बता दी। अब हम, अब हम लोग एक अलग टॉपिक देखते हैं, इतिहासकारों के मत। 1857 की क्रांति को लेकर विभिन्न इतिहासकारों के विभिन्न विभिन्न मत हैं, मतलब अलग-अलग चीज़ें उन्होंने कही क्रांति के बारे में। कोई कहता है ये राष्ट्रीय युद्ध है, कोई कहता है सैनिक विद्रोह है, कोई कहता है स्वतंत्रता संग्राम है। तो इसको हम लोग देख लेते हैं एक बार। देखिए, सबसे पहला कथन है, यहाँ से भी प्रश्न पूछे जाते हैं। यहाँ मैंने सिर्फ और सिर्फ इंपॉर्टेंट चीज़ें ली हैं, आपको मैंने ये नहीं बताया कारण क्या है, परिणाम क्या है, क्योंकि वो तो डीप चीज़, वो तो आप कॉन्सेप्ट के लिए पढ़ सकते हैं, बुक में कहीं भी मिल जाएगा। और वहाँ से प्रश्न बहुत कम पूछे जाते हैं, अगर पूछे भी गए तो आप बता लेंगे। लेकिन ये जो फैक्ट हैं यहाँ से प्रश्न आपको डीपली पूछा जाएगा। देखिए, सबसे पहला कथन है, यह धर्मांधों का ईसाइयों के विरुद्ध एक धर्म युद्ध था। ये किसने कहा है? A L E R Rees, ये एक ब्रिटिश इतिहासकार हैं। ये कहते हैं यह धर्मांधों का, धर्मांध किसे कहा है? हिंदू और मुसलमानों को इन्होंने कहा है धर्मांध, यानी धर्म में अंधे हैं। तो इन्होंने कहा यह धर्मांधों का ईसाइयों के विरुद्ध एक धर्म युद्ध है। तो A sorry L E R Rees इनका नाम है। रीच आप याद रखिए, रीच, अगर पूरा नाम एल ई आर रीच। दूसरा कथन है यह राष्ट्रीय विद्रोह था, ना कि सिपाही विद्रोह। ये कहा है Benjamin Disraeli. Benjamin Disraeli Britain के प्रधानमंत्री थे। तो इन्होंने कहा था कि यह एक राष्ट्रीय विद्रोह था, ना कि सिपाही विद्रोह। फिर तीसरा कथन है यह सभ्यता एवं बर्बरता का संघर्ष था। यह सभ्यता एवं बर्बरता का संघर्ष था, ये किसने कहा? टी आर होम्स, ये भी ब्रिटिश इतिहासकार हैं। यह सभ्यता एवं बर्बरता का संघर्ष था, टी आर होम्स। अब देखिए, सभ्य, सभ्यता अपने को सभ्य कहते हैं, यानी ब्रिटिश लोग सभ्य थे और बर्बर यानी हिंदू और मुसलमान, यानी कि जो भारतीय थे वो बर्बर थे। तो सभ्यता और बर्बरता के मध्य संघर्ष था, टी आर होम्स ने कहा है। फिर है यह सिपाही विद्रोह के अतिरिक्त कुछ नहीं था, जॉन लॉरेंस ने कहा है। जॉन लॉरेंस भी ब्रिटिश इतिहासकार हैं, ये कहते हैं यह एक सिपाही विद्रोह था, उसके अतिरिक्त कुछ नहीं था, जॉन लॉरेंस। फिर यह पूर्णतया देशभक्ति रहित और स्वार्थी सिपाही विद्रोह था, ये कहा है जॉन सीले ने। जॉन सीले कहते हैं यह पूर्णतया देशभक्ति रहित और स्वार्थी विद्रोह था, मतलब कुछ स्वार्थी विद्रोह, कुछ कुछ स्वार्थी सिपाहियों ने इस विद्रोह को आरंभ किया था, इसमें सामान्य जनता या नागरिक ने भाग नहीं लिया, ऐसा कहना है जॉन सीले का। फिर देखिए, यह अंग्रेजों के विरुद्ध हिंदू मुसलमानों का षड्यंत्र था, ये किसने कहा है? जेम्स आउट्रम और डब्ल्यू टेलर। जेम्स आउट्रम और डब्ल्यू टेलर ने कहा है कि यह हिंदू मुसलमानों का एक षड्यंत्र था ब्रिटिश को भगाने के लिए। जेम्स आउट्रम और डब्ल्यू टेलर। अगला कथन है, यह विद्रोह राष्ट्रीय स्वतंत्रता के लिए लड़ा गया सुनियोजित स्वतंत्रता संग्राम था। बी डी सावरकर, विनायक दामोदर सावरकर ने कहा कि ये एक सुनियोजित स्वतंत्रता संग्राम था। सुनियोजित मतलब इन्होंने यह कहा कि एक बहुत ही सुनियोजित था, प्रथम था, स्वतंत्रता संग्राम था, नहीं प्रथम स्वतंत्रता संग्राम इन्होंने कहा था। सुनियोजित स्वतंत्रता संग्राम या प्रथम स्वतंत्रता संग्राम, अगर दोनों में से कोई भी आता है तो आपको बी डी सावरकर ही लगाना है। अब देखिए, इसी के विपरीत एक भारतीय इतिहासकार हैं, ये कहते हैं 1857 का विद्रोह ना तो प्रथम था, ना तो राष्ट्रीय था और ना ही स्वतंत्रता संग्राम था। ये कहा है R C Majumdar, R C Majumdar, Ramesh Chandra Majumdar. अब यहाँ पर हम लोग कुछ घटनाएं देखते हैं 1857 की क्रांति से संबंधित। क्रांति की घटनाएं देखिए, क्रांति की शुरुआत कब हुई? 29 मार्च 1857 को चर्बी लगे कारतूस के प्रयोग का विरोध 34वीं रेजिमेंट बैरकपुर छावनी के सैनिक मंगल पांडे ने किया। तो आपको ये याद रखना है, सबसे पहले चर्बी लगे कारतूस का प्रयोग किसने मना किया था? मंगल पांडे ने। मंगल पांडे ने कब किया था? 29 मार्च 1857 को। ये भी पूछ सकता है, और ख़ासकर यहाँ से प्रश्न आया हुआ है कि ये किस रेजिमेंट के सैनिक थे? तो ये 34वीं रेजिमेंट बैरकपुर छावनी के सैनिक थे मंगल पांडे। 34वीं रेजिमेंट बैरकपुर छावनी के सैनिक।
इन्होंने सबसे पहले विरोध किया इसका और सैन्य अधिकारी लेफ्टिनेंट बाग एवं मेजर सार्जेंट की गोली मारकर हत्या कर दी। किन दो अधिकारियों को गोली मारा था मंगल पांडे ने, ये आपको याद रखना है। एक लेफ्टिनेंट बाग थे और दूसरे थे मेजर सार्जेंट। इनकी गोली मारकर हत्या कर दी मंगल पांडे ने और 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को उनको फांसी दे, दे दी गई। सैन्य अदालत में उन पर मुकदमा चला, कोर्ट मार्शल हुआ, जो भी होना था, और उनको फांसी दे दी गई 8 अप्रैल को। अब देखिए कहीं कहीं खासकर एन सी ई आर टी में डेट जो फांसी की दी गई वो 29 मार्च को ही बताई गई है। बताई जाती है कि उसमें मंगल पांडे को तोप से उड़ा दिया गया। मंगल पांडे को और कई सिपाहियों को तोप से उड़ा दिया गया 29 मार्च को ही। लेकिन ज़्यादातर जो मान्य तारीख है वो 8 अप्रैल ही है। 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को उनको फांसी दी गई, ये बात आप याद रखिए। अब जब उनको फांसी दी गई तो वास्तव में देखिए विद्रोह करने की जो तारीख थी वो 31 मई अठारह सौ सत्तावन की निश्चित की गई थी। सभी लोगों ने प्लान बनाया था कि हम विद्रोह 31 मई अठारह सौ सत्तावन को शुरू करेंगे, लेकिन चूँकि मंगल पांडे को 8 अप्रैल को फांसी दे दी गई अठारह सौ सत्तावन को, तो जनता जो थी या सैनिक जो थे वो भड़क गए, गुस्से में आ गए और क्रांति पहले ही शुरू हो गई। 10 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ में विद्रोह की शुरुआत हो गई। तो आपको ये चीज़ें याद रखना, शुरुआत कब हुई वास्तव में क्रांति की, 10 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ से। लेकिन अगर पूछे कि डेट कौन सी रखी गई थी शुरू करने की, तो 31 मई अठारह सौ सत्तावन की रखी गई थी, 21 दिन पहले शुरू हो गया था। फांसी कब दी गई, 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन। ये सारी चीज़ आपको याद रखनी है। अब यहाँ देख लीजिए, मेरठ में विद्रोह के समय सैन्य छावनी के अधिकारी कौन थे, जनरल हेविड। हेविड, डेविड नहीं, हेविड याद रखना। बहुत लोग इसको डेविड समझ लेते हैं, तो अगर डेविड और हेविड दोनों दिया रहे तो आपको हेविड लगाना है। जब मेरठ में विद्रोह शुरू हुआ 10 मई को, तो उस समय वहाँ छावनी के अधिकारी कौन थे, जनरल हेविड। मेरठ में विद्रोह का नेतृत्व किसने किया, कदम सिंह ने किया। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से प्रश्न आ सकता है। किसने किया मेरठ में नेतृत्व, कदम सिंह ने किया। अब 10 मई को मेरठ में शुरू हुआ और मेरठ से फिर सिपाही कहाँ चल दिए, दिल्ली। 12 मई को, देखिए यहाँ पर मैंने अठारह सौ सत्तावन नहीं लिखा है तो आप समझ जाइए, 12 मई अठारह सौ सत्तावन को दिल्ली में हुआ, 31 मई अठारह सौ सत्तावन को लखनऊ में हुआ और 5 जून अठारह सौ सत्तावन को कानपुर में हुआ, 6 जून अठारह सौ सत्तावन को झांसी में हुआ। तो यहाँ पर एक चीज़ आप देख लीजिए कि जो क्रांति हो रही वो अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग तारीख को हो रही है, एक साथ नहीं हुई। अगर क्रांति एक साथ होती तो शायद अंग्रेज भागने पर मजबूर हो जाते, वो क्रांति का दमन ना कर पाते।
लेकिन अलग-अलग क्षेत्रों में हुई तो उनको क्रांति का दमन करने में आसानी हुई और यही एक कारण था, या आप कह सकते हैं यह एक कारण था क्रांति की असफलता का। जब हम लोग कारण पढ़-, पढ़ते हैं डीप में तो वहाँ पर एक कारण ये भी हम लोग पढ़ते हैं कि क्रांति का एक समय एक स्थान पर, मतलब सारे स्थान पर एक समय में ना होना, यानी एक सुनियोजित तरीके से क्रांति नहीं हुई थी, किसी क्षेत्र में पहले हो गई, किसी बाद में हो रही। तो ये चीज़ें आपको याद रखना है, कहाँ पे क्रांति कब शुरू हुई। और फिर यहाँ देखिए, सितंबर अट्ठारह सौ अट्ठावन में दिल्ली पर, यहाँ अट्ठारह सौ सत्तावन होना चाहिए, सितंबर अट्ठारह सौ सत्तावन में दिल्ली पर अधिकार कर लिया गया। मार्च अट्ठारह सौ अट्ठावन में लखनऊ पर अधिकार कर लिया गया। ये देखिए अंग्रेजों द्वारा अधिकार किया गया है, ये चीज़ याद रखिएगा आप, इसको थोड़ा सा आपको ध्यान देना है, मैं इसको थोड़ा टाइम लेके पढ़ा रहा हूँ। देखिए दिल्ली में शुरू कब हुआ? मई अट्ठारह सौ सत्तावन में, और अंत कब हुआ? सितंबर अट्ठारह सौ सत्तावन में। यहाँ अट्ठारह सौ सत्तावन होगा, आप लोग ये कर लीजिए इसको। सितंबर अट्ठारह सौ सत्तावन में दिल्ली में विद्रोह का दमन हो गया, यानी अंग्रेजों ने फिर से अधिकार कर लिया। अब देखिए लखनऊ में इकतीस मई को शुरुआत हुई विद्रोह की लखनऊ में, और मार्च अट्ठारह सौ अट्ठावन में लखनऊ पर फिर से अधिकार कर लिया अंग्रेजों ने, यानी विद्रोह का दमन हो गया। फिर देखिए पाँच जून को कानपुर में विद्रोह हुआ और दिसंबर अट्ठारह सौ सत्तावन में कानपुर को अंग्रेजों ने पुनः जीत लिया, यानी फिर से अधिकार कर लिया। तो इतनी चीज़ आपको याद रखनी है। तात्या टोपे के धोखेबाज मित्र मान सिंह ने उन्हें पकड़वा दिया और अठारह सौ उनसठ में तात्या टोपे को ग्वालियर में फांसी दे दी गई। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है, आप कह सकते हैं। तात्या टोपे देखिए कानपुर में भी ये नेतृत्व करते हैं नाना साहब के साथ, और झांसी में रानी लक्ष्मीबाई के साथ भी ये नेतृत्व करते हैं विद्रोह का। इनके एक धोखेबाज मित्र थे मान सिंह, इन्होंने इनको पकड़वा दिया धो-, धोखा दे करके, और अठारह सौ उनसठ में तात्या टोपे को ग्वालियर जेल में फांसी दी गई। कर्नल रिप्ले व जॉन निकोलसन दिल्ली में विद्रोह का दमन करते हुए मारे गए। ये दो अंग्रेज अधिकारी थे, दिल्ली में विद्रोह को दबाते हुए ये मारे गए, मतलब भारतीय सिपाहियों ने इनको मार डाला। कर्नल रिप्ले और जॉन निकोलसन, ये याद रखिएगा। अब ये जो अगला लाइन है, यहाँ से प्रश्न आया है यूपीएससी में, हेनरी लॉरेंस हैवलॉक और कर्नल नील लखनऊ में मारे गए। तो एक बार प्रश्न आया था कि लखनऊ में कौन-कौन से अंग्रेज अधिकारी मारे गए, तो कर, कर्नल नील, हैवलॉक और हेनरी लॉरेंस, ये तीन अधिकारी थे जो लखनऊ में विद्रोह का दमन करते हुए मारे गए। अगर पूछे लखनऊ में जो अंग्रेज, अंग्रेजी प्रेसिडेंसी है, सॉरी रेजिडेंसी है, उसकी रक्षा करते हुए कौन मारा गया, तो हेनरी लॉरेंस, और तात्या टोपे ने इनको मार दिया था, हैवलॉक।
कर्नल नील भी मारा गया था। तो तीन अधिकारी मारे गए, आपको ये ध्यान में रखना है। बहादुर शाह की गिरफ्तारी कहाँ से हुई? तो हुमायूं के मकबरे से हुई। उन्हें रंगून भेज दिया गया गिरफ्तार करके, जहाँ अठारह सौ बासठ में उनकी मृत्यु हो गई। तो बहादुर शाह की गिरफ्तारी कहाँ से हुई? हुमायूं के मकबरे के पास से हुई। उनको पकड़ लिया गया वहीं और रंगून भेज दिया गया। रंगून कहाँ? बर्मा, यानी म्यांमार। म्यांमार म्यांमार एक देश है, भारत का पूर्वी पड़ोसी देश है, वहीं भेज दिया गया और अठारह सौ बासठ में उनको, उनकी मृत्यु हो गई, स्वाभाविक मृत्यु हुई। नाना साहब बेगम हजरत महल नेपाल चले गए थे क्रांति के दमन के बाद। अब यहाँ पे कुछ आपको याद रखना है कि कौन-कौन नेतृत्व करता था, कहाँ से और किस-किस अधिकारी ने कहाँ-कहाँ पर दमन कार्य किया। देखिए, दिल्ली में नेतृत्वकर्ता कौन था? बहादुर शाह जफर और बख्त खां। अब देखिए, बहादुर शाह जफर मुगल सम्राट थे, थोड़े बूढ़े हो गए थे, तो वास्तविक नेतृत्वकर्ता बख्त खां ही था दिल्ली में। और दमनकर्ता कौन था, यानी विद्रोह को दबाया किसने? जॉन निकोलसन और हडसन। जॉन निकोलसन मारा गया था विद्रोह के दमन करने में, जॉन निकोलसन दिल्ली में मारा गया था। एक और दिल्ली में मारा गया था, मैंने आपको बताया, कर्नल रिप्ले। तो दो अधिकारी मारे गए, निकोलसन और रिप्ले। तो ये चीज़ हो गई दिल्ली की। लखनऊ में विद्रोह का नेतृत्वकर्ता कौन था? बेगम हजरत महल। इन्होंने अपने पुत्र बिरजिस कादिर को अवध का नवाब घोषित कर दिया, क्योंकि अवध के जो नवाब थे वाजिद अली शाह, उनको अंग्रेज़ों ने कलकत्ता भेज दिया था और अवध का अधिग्रहण कर लिया था, विलय कर लिया था, हड़प लिया था। तो वाजिद अली शाह की पत्नी थी बेगम हजरत महल, इन्होंने अपने बेटे बिरजिस कादिर को अवध का नवाब घोषित कर दिया और विद्रोह कर दिया। और यहाँ पर विद्रोह किसने दबाया अवध में, लखनऊ में? हेनरी लॉरेंस और कैंपबेल। हेनरी लॉरेंस रेजिडेंसी की रक्षा करते हुए मारा गया था, कर्नल नील भी मारा गया था, हैवलॉक भी मारा गया था लखनऊ में। कैंपबेल ये एक गोरखाओं की सेना लेकर आता है, गोरखा मतलब नेपाल के सैनिकों की सेना लेकर आता है और फिर लखनऊ में विद्रोहियों का दमन कर देता है। तो कैंपबेल के नेतृत्व में दमन किया गया। कानपुर की बात करें तो कानपुर में विद्रोह का नेतृत्व नाना साहब और तात्या टोपे ने किया, दोनों ने मिलकर किया। कैंपबेल ने यहाँ भी दमन किया और एक और अंग्रेज अधिकारी था ह्यू व्हीलर, इन दोनों ने मिलकर यहाँ पर दमन किया। झांसी में रानी लक्ष्मीबाई और तात्या टोपे ने नेतृत्व किया। ह्यूरोज ने यहाँ दमन किया। ह्यूरोज, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछा जाता है कि झांसी में क्रांति का या विद्रोह का दमन किस अंग्रेज अधिकारी ने किया था, तो ह्यूरोज ने किया था। बिहार में नेतृत्वकर्ता कौन था? कुंवर सिंह और अमर सिंह। कुंवर सिंह की जब मृत्यु हो गई तो उसके बाद नेतृत्व किया अमर सिंह ने।
और विलियम टेलर और विंसेंट आयर ने यहाँ पर विद्रोह का दमन किया था। बिहार में जगदीशपुर, जगदीशपुर के ज़मींदार थे कुंवर सिंह। तो ये भी पूछ सकता है कुंवर सिंह कहाँ के ज़मींदार थे? जगदीशपुर। और जगदीशपुर की इनकी जागीर जो थी अंग्रेजों ने हड़प ली थी, तो ये अपनी जागीर को प्राप्त करने के लिए लड़ रहे थे। इनकी मृत्यु के बाद इनके भाई अमर सिंह ने नेतृत्व किया। विलियम टेलर, विंसेंट आयर ने दमन किया। और देखते हैं तो फैजाबाद की बात करें तो यहाँ पर विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? मौलवी अहमदुल्लाह ने किया। और विद्रोह का दमन किसने किया? कैंपबेल ने किया। इलाहाबाद की बात करें तो लियाकत अली नेतृत्व करता थे और दमन करता कर्नल नील। वही चीज़ है बनारस में सेम, लियाकत अली ने कर्नल नील। अब देखिए ये चीज़ें देखिए, फैजाबाद, सॉरी फैजाबाद नहीं, इलाहाबाद और बनारस में नेतृत्वकर्ता अली, लियाकत अली ने किया था। दोनों जगह, इलाहाबाद बनारस चूँकि पास पास हैं तो लियाकत अली ने यहाँ नेतृत्व किया और दोनों जगह कर्नल नील ने दमन किया। बरेली की बात करें तो बरेली में खान बहादुर खान ने नेतृत्व किया और दमन कैंपबेल ने किया। तो कैंपबेल कई जगह दमन करता है, ये आपको याद रखना है, खासकर लखनऊ, कानपुर, बरेली, यहाँ सब कैंपबेल ही दमन करता है। और ये आपको पता होगा कि ये सेनापति था। तो बरेली हो गया खान बहादुर खान, कैंपबेल। फिर मेरठ में नेतृत्व करता कदम सिंह थे और यहाँ का दमन करता कौन था? हैवलॉक और हसन, दो अधिकारी थे, एक हसन एक हैवलॉक। हैवलॉक जो लखनऊ में मारे गए थे, तात्या टोपे के सैनिकों ने मार दिया था लखनऊ में। फिर यहाँ पर हम बात करें तो मथुरा में नेतृत्व किसने किया? देवी सिंह ने किया और यहाँ दमन करता हसन था। सागर, ये यहाँ पे सागर एक स्थान है, यहाँ पे नेतृत्वकर्ता शेख रमजान ने किया और दौलत सिंह, इन दोनों ने मिलकर नेतृत्व किया। और हीरोज और लेगार्ड दो अधिकारी थे जिन्होंने दमन किया। सागर मध्य प्रदेश का एक स्थान है, आप लोग देख लीजिएगा, मध्य प्रदेश का है। तो यहाँ पे दमनकर्ता हीरोज और लेगार्ड थे। अब यह देखिए कोटा ये राजस्थान का इलाका है, तो यहाँ हरदयाल और जयदयाल दो भाई थे, इन्होंने नेतृत्व किया। हरदयाल और जयदयाल, यहाँ पे हरदयाल नहीं लिखा तो आप याद कर लीजिए। कोटा यानी राजस्थान में नेतृत्वकर्ता जयदयाल और हरदयाल थे, इनको कहा जाता है तोप के मुंह में बांध के उड़ा दिया गया था। गोरखपुर में अब यहाँ देखिए दमनकर्ता का नाम नहीं दिया गया है तो उतना वर्णन नहीं मिलता है। गोरखपुर में गजाधर सिंह ने किया, जितना ही फैक्ट था वो मैंने सोचा इसमें कवर करूँ जितना मुझे मिल सका। गोरखपुर में गजाधर सिंह ने नेतृत्व किया, मंदसौर में शहजादा हुमायूं ने नेतृत्व किया। गोरखपुर में गजाधर सिंह, अब आप ट्रिक से याद कर सकते हैं। देखिए गा से गोरखपुर होता है, गा से गजाधर, मंदसौर शहजादा हुमायूं। फिर अगर हम बात करें रायपुर, तो यहाँ नारायण सिंह ने विद्रोह का नेतृत्व किया, रायपुर यानी आप छत्तीसगढ़। हरियाणा, यहाँ राव तुलाराम ने नेतृत्व किया। उड़ीसा में सुरेंद्र शाही, ये इंपॉर्टेंट है, ये आया है एग्जाम में। उड़ीसा में सुरेंद्र शाही ने विद्रोह का नेतृत्व किया। और असम में कंदर्पेश्वर, ये भी इम्पोर्टेंट है, असम में कंदर्पेश्वर और उड़ीसा में सुरेंद्र शाही नेतृत्व करता थे। अब हम लोग कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं। देखिए जितने भी महत्वपूर्ण चीज़ें थी मैंने पढ़ा दी आपको, अब कुछ यहाँ पे और सारी चीज़ें उसको देख लेते हैं। जैसे एक घटना घटती है जिसको हम लोग बोलते हैं सती चौरा घाट की घटना। ये कानपुर में घटती है नाना साहब के नेतृत्व में। होता क्या है, कानपुर में कुछ अंग्रेज सैनिकों को या अधिकारियों को नाना साहब के सैनिक घेर लेते हैं। तो अंग्रेज जो होते हैं वो कहते हैं हमने हम समर्पण कर देंगे, हम हमको आप सही से सुरक्षित निकल जाने दीजिए। तो नाना साहब कहते हैं कि ठीक है, आप समर्पण कर दिए हैं तो हम आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, आप चले जाइए। फिर जैसे वो कानपुर में गंगा नदी के पास एक सती चौरा घाट था, वहाँ पर सती चौरा घाट पर जैसे वो नाव पर बैठते हैं अंग्रेज अधिकारी या जो भी अंग्रेज़ थे सैनिक थे, वो नाव पर बैठते हैं, तुरंत पीछे से नाना साहब के अधिकारी उन पर गोली चला देते हैं और सभी को मार डालते हैं। उसमें कुछ बच्चे बीबी थे उनके अंग्रेज़ों के, तो वो भी मर जाते हैं। तो इसी को कहा गया सती चौरा घाट की घटना, ये कानपुर में घटित हुई थी, नाना साहब पेशवा ने इसको अंजाम दिया था। फिर विद्रोह के समय एक झंडा गीत की रचना हुई और इसको किसने लिखा था? अजीमुल्लाह। तो पूछा जा सकता है कि विद्रोह के समय एक झंडा गीत की रचना हुई थी जिसको किसने लिखा था? अजीमुल्लाह। लंदन टाइम्स के पत्रकार थे माइकल रसल, इन्होंने इस विद्रोह का सजीव वर्णन किया है। तो विद्रोह का सजीव वर्णन किसे किया है? माइकल रसल ने विद्रोह का सजीव वर्णन किया है। अब देखिए कौन-कौन से क्षेत्र थे जिन्होंने अंग्रेजों का साथ दिया विद्रोह में। बंगाल, सिंध, पंजाब, पटियाला, जींद, हैदराबाद, मद्रास, राजस्थान, सिंधिया आदि अंग्रेजों की सहायता की। यानी कि इन लोगों ने अंग्रेजों की सहायता की, खासकर जो नेपाल के गोरखे थे, पंजाब के सिख थे, इन लोगों ने अंग्रेज़ों की बहुत मदद की। सिंधिया ने भी मदद की, ग्वालियर के सिंधिया। सिंध ने तो कोई आ, मतलब ना तो एक प्रकार से हेल्प किया अंग्रेज़ों की, ना तो उनके खिलाफ ही रहे, मतलब शांत रहे सिंधिया, ये तटस्थ रहे। पंजाब, पटियाला, राजस्थान, हैदराबाद, इन सभी ने अंग्रेज़ों की मदद की, मद्रास ने भी किया। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को मिर्ज़ा गालिब ने देखा था। तो ये आपसे पूछा जा सकता है किस भारतीय ने, या ये उर्दू कवि थे, किस भारतीय उर्दू कवि ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को आंखों से अपने देखा था, यानी कि समकालीन कौन थे? तो मिर्ज़ा गालिब थे।
अठारह सौ सत्तावन के बाद पील आयोग का गठन किया गया। पील आयोग का गठन किया गया किया गया था, ये आपको याद रखना, पील हिंदी में भी लिख सकता है पील। और ये सैनिक संगठन से संबंधित था, मतलब सैनिकों का फिर से संगठन किया गया। पहले सैनिकों का अनुपात था एक अनुपात पाँच, यानी एक यूरोपीय तो पाँच भारतीय होते थे। लेकिन विद्रोह के बाद जब पील आयोग का गठन किया गया तो उसके अनुसार सैनिक एक अनुपात दो हो गए, यानी भारतीयों की सैनिकों की संख्या दो कर दी गई और यूरोपीय की एक, यानी एक अनुपात दो। अब इसका मतलब ये हुआ कि पाँच हज़ार भारतीय सैनिक हैं तो ढाई हज़ार यूरोपीय होंगे। पहले भारतीय सैनिक ज़्यादा रहते थे। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का सरकारी इतिहासकार कौन था? S N Sen. S N Sen ये भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का सरकारी इतिहासकार था। इन्होंने एक पुस्तक भी लिखी है 1857। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान कैनिंग ने इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय बनाया था। तो ये प्रश्न पूछा गया है पीसीएस में कि अठारह सौ सत्तावन के दौरान कैनिंग ने किस शहर को आपातकालीन राजधानी बनाया था, मुख्यालय बनाया था? तो इलाहाबाद को बनाया था। ये भी प्रश्न जो है, ये सारे मैंने प्रश्न से ही लिए हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय बैरकपुर छावनी का कमांडिंग ऑफिसर कौन था? हैरसे। ये भी प्रश्न पूछा गया है। तो ये बैरकपुर छावनी का कमांडिंग ऑफिसर था हैरसे। दिसंबर अठारह सौ छप्पन में ये भी प्रश्न पूछा गया है। ये ये सारे चीज़ें जो है मैंने प्रश्न से ही लिए हैं, तथ्य निकाले हैं, फिर यहाँ पे डाले हैं। तो दिसंबर अठारह सौ छप्पन में पुरानी लोहे की बंदूक ब्राउन बेस की जगह न्यू एनफील्ड राइफल को शामिल किया गया। तो ये कई बार पूछा गया है कि कौन सी बंदूक पहले यूज होती थी? पहले यूज होती थी ब्राउन बेस नामक बंदूक। ब्राउन बेस को हटा करके न्यू एनफील्ड राइफल को शामिल किया गया। और न्यू एनफील्ड राइफल में जो गोली लगती थी, जो कारतूस लगता था, वो चर्बी की बनी होती थी। उसमें जो खोल लगा होता था कारतूस में, चर्बी की बनी होती थी गाय और सुअर की। और उसी कारण आपने देखा होगा कि विद्रोह हुआ था। अंग्रेजों ने सबसे पहले दिल्ली पर पुनः अधिकार किया था। मैंने आपको बताया था दिल्ली में शुरुआत कब हुई थी, तो 12 मई को हुई थी। 12 मई अठारह सौ सत्तावन को शुरुआत हुई और सितंबर अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों ने पुनः अधिकार कर लिया। तो सबसे पहले दिल्ली को पुनः जीता था अंग्रेजों ने। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग लेने वाले सैनिकों की सर्वाधिक संख्या अवध से थी। सर्वाधिक सैनिक कहाँ से थे? अवध से थे। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रतीक यहाँ ले नहीं होगा। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रतीक क्या था? कमल और रोटी। ये प्रश्न पीसीएस के एग्जाम में पूछा गया है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रतीक क्या था? कमल और रोटी।
तो ये सारी चीज़ें थी 1857 की क्रांति से संबंधित, जितने भी प्रश्न जितने भी तथ्य थे मैंने सारे बता दिए हैं। उम्मीद करता हूँ यहाँ से अगर कोई प्रश्न आता है तो आपका नहीं छूटेगा। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो इसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और कमेंट में ज़रूर लिखिए कि आप किस टॉपिक पर मास्टर क्लास चाहते हैं, तो उस पर मैं ज़रूर बनाऊंगा एक वीडियो।